गुड मॉर्निंग गाइस आप सब कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि इस लॉकडाउन के दौरान भी आप लोग अपने आप को एंगेज रख रहे होंगे किसी ना किसी तरीके से। ठीक है तो आज की शुरुआत करते हैं one minute mental health exercise से। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि मैं brain scientist doctor Caroline Leaf उनके आर्टिकल्स वगैरह सुनती रहती हूँ, पढ़ती रहती हूँ और इस चीज़ ने मुझे काफ़ी हेल्प किया है कि कई टाइम ऐसा होता है जैसे हमारा स्टेट ऑफ़ माइंड काफ़ी लो होता है, हम डिप्रेसिंग सा फील करते हैं, उदास फील करते हैं किन्हीं चीज़ों के बारे में। तो इनके जो आर्टिकल्स वगैरह हैं उन्होंने काफ़ी मेरे को हेल्प किया। तो मैं चाहती हूँ थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँ ताकि इस टाइम आपके लिए एक मदद का कारण हो सके। आ, वो कहती हैं कि हमें रोज़ अपने से जब भी हम उदास फील कर रहे हैं या हम नॉर्मल नहीं फील कर रहे हैं आ, दो आ, तरीके से अपना माइंडसेट को हमें एडजस्ट करना है कि हमें एक्टिव क्वेश्चंस पूछने हैं और पैसिव क्वेश्चंस नहीं पूछने हैं ठीक है? एक्टिव क्वेश्चंस पूछने हैं और पैसिव क्वेश्चंस नहीं पूछने हैं। जैसे इस लॉकडाउन के दौरान या कभी भी, ये तो लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, ये जो हुआ है, जो हो रहा है वो भी ख़त्म हो जाएगा, पर लाइफ में आ, कमी घटी और उदासी, खुशी, आ, ये सब चीज़ें आती रहती हैं, है ना? तो उस समय हमें ये क्वेश्चन अपने आप से पूछना है, अच्छा मैं क्या कर सकती हूँ, मुझे क्या करना चाहिए, अगर कोई बुरी घटना मेरे साथ हुई है तो उससे मैंने क्या सीखा है, कौन से लोग हैं जो मेरी लाइफ में जिनकी मुझे ज़रूरत है और जिनकी मुझे ज़रूरत नहीं है। You have to make a choice, आपको एक चुनाव करना है, ठीक है। जो लोग आपको डाउन फील करा रहे हैं या कैसे भी आपके माहौल को पॉजिटिविटी में नहीं ला रहे हैं, आपको चुनाव करना है कि आप उनसे दूर जाएं। उसी समय आप पैसिव क्वेश्चंस को अवॉइड कर रहे हैं, जैसे कि इतने लोग मर रहे हैं या इतने लोग आ, ऐसा हो रहा है, बीमार हो रहे हैं, हमें खबर मिली है कि ऐसा होने से ऐसा हो जाता है, कहीं ये मेरे साथ ना हो जाए। तो ये जब आप पैसिव क्वेश्चंस पूछना अपने आप से छोड़ देंगे और एक्टिव क्वेश्चंस पूछना शुरू करेंगे और उन क्वेश्चंस के आंसर में आप स्टेप्स लेना शुरू करेंगे, कदम उठाना शुरू करेंगे, तो आपके जीवन में ज़रूर आप देखेंगे कि आपका माइंडसेट बदलता जा रहा है धीरे धीरे। जैसे मैंने कहा पिछले बार के कई बार हमें अपने माइंड को सेट रखने के लिए डिस्ट्रैक्ट करना पड़ता है अपना माइंड। मैं भी करती हूँ अलग अलग चीज़ों से। कुकिंग मेरा एक पैशन है, पैशन तो शायद बड़ा वर्ड शब्द हो जाएगा, शौक़ है मेरा, बस बस नॉर्मल जैसे कि मैं अपनी फैमिली या किसी को मैं कुछ अच्छा बना के खिला सकूँ। वैसे ही एक नया शौक़ मेरे जीवन में है, आया है, वो है गार्डनिंग। तो जैसे मैंने आपसे पहले कहा था कि मैं एक वीडियो बनाऊँगी जिसमें गुलाब के पौधों में किस तरीके से ज़्यादा फूल आ सके और ज़्यादा बड़े फूल आ सके और ज़्यादा आ सकें, वो जो तरीका हम लोगों ने, हमारी फैमिली ने अपनाया है, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। तो आइए चलते हैं, देखते हैं कि मैंने पिछले दो साल से अपने गुलाब के पौधों को कैसे ट्रीट किया है। अच्छा तो ये हमारा बाहर का बगीचा है और अभी फूल तो इतने नहीं हैं इसमें, पर यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़े से फूल यहाँ पर ज़्यादा नहीं है, पर ये रोज़ प्लांट है हमारा। तो मैं आपको तरीका बताऊंगी कि पिछले दो साल से हम लोग जो एक तरकीब कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे गुलाब अभी तक टिके हुए हैं, वो है बड़ा सिंपल सा तरीका। आप लोग घर में फ्रूट्स खाते होंगे तो उसमें केला भी ज़रूर खाते होंगे। बस आपने क्या करना है, उस केले के छिलके को फेंकना नहीं है, ठीक है। हमने इस तरीके से आ, केले के छिलके को आ, सुखा लिया है धूप में, आप देख सकते हैं। हाँ, बस हमने कुछ नहीं करना है, इसको सुखा के ये आ, इस तरीके से काले रंग के हो जाते हैं। तो हमने इसको छोटा-छोटा काट लेना है, ठीक है। हमने इस तरीके से इसको छोटा-छोटा काट लेना है। काटने से ये होएगा कि सब जगह अच्छे से ये फैल जाएंगे। अगर एक-एक छिलका हम डालते हैं गुलाब में तो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। मतलब जैसे तकरीबन तीन चार केले के छिलके एक पौधे के लिए बहुत है। ये जैसे मेरा गुलाब का पौधा है, इसके पास में ही हमने खोदना है, ठीक है। थोड़ा सा गहरा हम खोदेंगे क्योंकि आ, केले के छिलके गिलहरियों को बहुत पसंद होते हैं। अगर आप ऊपर ऊपर केले के छिलके रखेंगे तो हो सकता है गिलहरी आकर खोद के खा जाए। तो हमने थोड़ा सा इसको थोड़ा गहरा खोदना है और कुछ नहीं, ये छिलके आपने लिए, इसमें डाल दिया और आपने इसको ढक दिया। बस आपने ये दोनों साइड करना है, दो साइड है, दोनों साइड करना है। और आप ये अपने जो फ्लावर पॉट्स हैं, गुलाब के जो फ्लावर पॉट्स हैं, उसमें भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। बहुत इजी तरीका है।
आप ये देखिए इस तरीके से ये इतना है, हमने इतना ही उस साइड डाला है, इतना ही हम दूसरे साइड भी डाल रहे हैं। ठीक है, इससे आपको थोड़ा गहरा ही खोदना है। जितना मैंने उस साइड खोदा है वो काफ़ी नहीं था, इससे गहरा खोदना है। तो पिछले दो साल से हम ये कर रहे हैं, तो नॉर्मली हमारे पौधे में एक या दो फूल आते थे या ज़्यादा नहीं आते थे या बड़े नहीं आते थे या रंग उसका नहीं आता था। पर दो साल से जब से हम लोग ये कर रहे हैं तो हमारे पौधों में हमने नोटिस किया है, गुलाब के पौधों में बड़े फूल भी आ रहे हैं, ज़्यादा भी आ रहे हैं और देर तक टिक भी रहे हैं। एक और टिप मैं छोटा सा आपको देना मांगूँगी। जब भी आप अपने गुलाब के पौधों को प्रून करते हैं, ठीक है, आ, ये देखिए ये स्टेम जो है, आपने इसको स्लैंटिंग, ये देखिए, करना है प्रून, ठीक है। क्यों स्लैंटिंग करना है? क्योंकि गुलाब इस बहुत प्रोन होता है फंगल के, इसमें फंगस बहुत जल्दी लग जाता है। तो जब जैसे बारिश का पानी आ रहा है या आप पाइप से पानी दे रहे हैं तो वो सारा पानी जाकर गुलाब के उस हिस्से में जम के वहाँ पर फंगस लग जाता है। फिर वहाँ से या तो कीड़े वाला स्टेम आएगा या जिसमें फंगस लगा हुआ है, फूल नहीं देगा, इट वोंट फ्लावर, ठीक है। तो इसीलिए आपने हमेशा उसको थोड़ा स्लांटिंग काटना है ताकि जब पानी उस पर गिरता है तो वो नीचे बह जाए, उस पर टिका ना रहे, ठीक है। तो ये थोड़े से टिप्स थे, मैंने आपसे कहा था। मैं आपको एक और अपना गुलाब का पौधा दिखाना मांगूँगी, क्योंकि इस पौधे में हम लोग बहुत स्ट्रगल कर रहे थे और फूल नहीं आ रहे थे, पर अभी अप्रैल हो गया है और इसमें अभी तक फूल आ रहे हैं। वो है हमारा ये वाला पौधा, ये आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा है। इसमें शेड्स हैं और कलियां भी आ रही हैं जो कि हम लोग नॉर्मली एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। और आ, काश मैं आपको इसकी खुशबू सुंघा सकती, इसकी बहुत अच्छी स्मेल है। और आ, इस बार तो बहुत फ्लावर्स आए हैं इसमें, नहीं तो नॉर्मली इतने फूल इसमें आते नहीं हैं और बहुत देर तक रुके हुए हैं। और इसी एक प्लांट में आ, ये शेडेड वाले भी आते हैं फ्लावर्स, और एक आता है थोड़ा लाइट पिंक में। लाइट, एक ही पौधे में दो तरीके के फूल आते हैं, बहुत सुंदर लगता है देखने में। पर ये पहली बार है, दो साल से हम अपने पौधों को बनाना पील से ट्रीट कर रहे हैं और ये पहली बार है कि इस बार हम लोग बहुत खुश हैं कि हमारे पौधों में जैसा हम चाहते थे वैसे फ्लावर्स आए। सो, अब तक के लिए इतना ही, अगले बार किसी और वीडियो के साथ हम मिलेंगे। Bye bye, have a nice day.